Hello students, welcome to my channel. आइए देखते हैं CLASS-10 का एक्सरसाइज 6.3 का question number 9। In figure A B C and A M P are two right triangles. मतलब इस फिगर में हमें दो राइट ट्रायंगल्स दिए हुए हैं, एक ए बी सी एंड एक A M P. Right angled at B and M respectively. जहाँ पर राइट एंगल कहाँ बन रहा है, एक बी पर बन रहा है और दूसरा एम पर बन रहा है। Prove that triangle A B C is similar to triangle A M P. हमें प्रूव करना है कि जो ए बी सी ट्रायंगल है ये ए एम पी ट्रायंगल के सिमिलर है। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं in triangle A B C and triangle A M P. इन दोनों ट्रायंगल में आप एक चीज़ देखो क्या कॉमन है कि हमारा जो एंगल ए है वो दोनों में आ रहा है, ए ए बी सी में भी ए आ रहा है और ए एम पी में भी ए आ रहा है। तो यहाँ से हम ले लेते हैं angle A equal to angle A common. Next आप देखो कि बी पर भी राइट एंगल बन रहा है और एम पर भी बन रहा है, जो कि हमें क्वेश्चन में गिवन है। तो हम लिख सकते हैं angle B equal to angle M, क्या हो जाएगा ये ईच 90 डिग्री, जो कि क्या है हमें गिवन है, राइट। अब यहाँ पर हमें दो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल मिल गए, तो हम कह सकते हैं कि triangle A B C is similar to triangle A M P by angle angle criteria. अब देखो सेकंड पार्ट क्या है इसका, सेकंड पार्ट है सी ए अपॉन में P A equal to B C upon में एम पी। यहाँ पर आप ध्यान से देखो कि जो हमने ट्रायंगल सिमिलर किए हैं उन्हीं के ये पार्ट्स हैं। देखो सी ए अपॉन में P A, then B C upon में एम पी। तो जब ये सिमिलर ट्रायंगल जो हमने किए हैं उन्हीं के ही पार्ट्स हैं, तो हम लिख सकते हैं कि C P S T means corresponding parts of similar triangle. हमने पढ़ा है ना कि जब हम कोई ट्रायंगल को सिमिलर कर देते हैं तो उनके जो कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स का रेशियो आता है वो भी क्या होता है, इक्वल होता है। तो यहाँ से हमारा इसका सेकंड पार्ट हो गया प्रूव। क्वेश्चन नंबर 9 यहाँ पे कंप्लीट हो गया। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10। चलिए देखते हैं question number 10। C D and G H are respectively the bisectors of angle A C B and E F G. Means A C B ये ट्रायंगल है और ई एफ जी ये ट्रायंगल है। इसमें जो है हमारे सी डी और जी एच ये क्या है, दो बाइसेक्टर हैं। बाइसेक्टर क्या होता है, जैसे ये एंगल पूरा सी है तो इसको ये हाफ में डिवाइड करेगा, उसे बाइसेक्टर बोलते हैं। Such that D and H lie on sides A B and E F. यहाँ पर बोला है कि जो हमारा डी है वो ए बी साइड पर लाई करेगा और जो एच है वो हमारा एफ ई साइड पर लाई करेगा। Of triangle A B C and E F G respectively.
If triangle A B C is similar to triangle F E G, अब यहाँ पर हमें गिवन क्या है कि ए बी सी ट्रायंगल जो है वो एफ ई जी के सिमिलर है, तो हमें शो करना है। टोटल तीन पार्ट्स है इस क्वेश्चन के। चलिए देखते हैं, सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें गिवन क्या है कि triangle A B C similar है ट्रायंगल एफ ई जी के। ये क्या है हमें गिवन। यहाँ से हम कुछ इन्फॉर्मेशन निकालते हैं। देखो अगर हमारा ए बी सी सिमिलर है ट्रायंगल एफ ई जी के, तो हम क्या कह सकते हैं कि एंगल ए जो हो जाएगा वो हमारा एंगल एफ के इक्वल होगा और एंगल बी हमारा एंगल ई के इक्वल होगा, देन एंगल सी हमारा एंगल जी के इक्वल होगा। यहाँ से ये पता चल रहा है। चलिए देखते हैं फर्स्ट पार्ट में हमें प्रूव क्या करना है। प्रूव करना है सी डी अपॉन में G H equal to A C upon में एफ जी। अब आप देखो सी डी यहाँ पर आ रहा है, एफ जी यहाँ पर आ रहा है, देन ए सी इस तरफ की लाइन है और एफ जी इस तरफ की लाइन है। तो हमें क्या लेना पड़ेगा, इस ट्रायंगल को और इस ट्रायंगल को। तो हम लिख देंगे in triangle A D C and triangle F H G. हमने ये वाला ट्रायंगल ले लिया सबसे पहले। इसमें देखो हम क्या लिख सकते हैं कि हमें पता है कि angle A equal to angle F है। क्यों है, गिवन है हमें। देन अब आप देखो अगर हम इसका हाफ कर दें इस पूरे एंगल सी का, तो मुझे ये वाला एंगल मिल जाएगा। मैं इसको नाम दे देती हूँ एंगल वन और एंगल टू। मैं लिखूंगी एंगल सी इक्वल है एंगल जी के, एंगल सी एंगल जी के इक्वल है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, half of angle C equal to half of angle G. Half of angle C equal to half of angle G होगा, तो क्या हो जाएगा, एंगल वन इक्वल टू किसके हो जाएगा, एंगल टू के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, हाफ ऑफ एंगल सी का एंगल वन और हाफ ऑफ एंगल जी का एंगल टू, तो ये इक्वल हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर दो एंगल देखो इक्वल कर दिए, ये एक तो हमारा हो गया ए इक्वल टू एफ, एक हो गया हमारा, यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि C D and G H are bisectors, right. अब देखो हमें दो एंगल मिल गए। अब हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि triangle A D C F H G के सिमिलर है। क्यों बोल सकते हैं, क्योंकि एक तो हमने यहाँ पर एंगल वन को एंगल टू के इक्वल प्रूव कर दिया है, देन एंगल ए और एंगल एफ हमें गिवन था, तो लिख देंगे by angle angle similarity criterion से ये हमने ट्रायंगल प्रूव कर दिए। अब जब हमने ये ट्रायंगल सिमिलर प्रूव कर दिए तो हम क्या बोल सकते हैं, देखो कि सी डी अपॉन में जी एच इक्वल टू हो जाएंगे ए सी अपॉन में एफ जी के। यही हमें प्रूव करना था फर्स्ट पार्ट में, by C P S T, right, corresponding parts of similar triangle. तो ये हमने उसका फर्स्ट पार्ट प्रूव कर दिया। अब देखते हैं हम इसका सेकंड पार्ट।
चलिए देखिए अब हमें प्रूव करना है सेकंड पार्ट में triangle D C B similar है ट्रायंगल एच जी ई के, means D C B similar है एच जी ई के, मतलब हमें ये दोनों छोटे वाले ट्रायंगल लेने हैं। अब यहाँ पर आप देखो हमने अभी अभी गिवन में प्रूव किया था कि एंगल बी इक्वल है एंगल ई के, तो सबसे पहले तो हमें मिल गया एंगल बी इक्वल है एंगल ई के, तो रीजन क्या हो जाएगा हमारा, ये गिवन है। देन हमें पता है कि सी डी क्या है, बाइसेक्टर है, और यहाँ पर जी एच बाइसेक्टर है। तो अभी हमने क्या प्रूव किया था कि एंगल 1 एंगल 2 के इक्वल है, तो अगर एंगल 1 एंगल 2 के इक्वल है तो सिमिलरली क्या हो जाएगा हमारा, ये एंगल 3 एंगल 4 के भी इक्वल हो सकता है। तो हम यहाँ भी लिखेंगे angle C equal to angle G, ठीक है। यहाँ पर हम उसके बाद क्या कर सकते हैं, half of angle C equal to half of angle G, right. अब इसका हाफ ऑफ एंगल सी क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये हो जाएगा angle 3 equal to angle 4। तो यहाँ पर हमें दो एंगल मिल गए, यहाँ हम रीजन लिख सकते हैं कि C D and G H are bisectors. अब देखो हमें दो एंगल मिल गए तो हम बोल सकते हैं ना कि triangle D C B is similar to triangle H G E by angle angle similarity criterion. तो यहाँ पर हो गया इसका सेकंड पार्ट कंप्लीट। अब देखते हैं इसका थर्ड पार्ट। चलिए थर्ड पार्ट में हमें क्या प्रूव करना है, triangle D C A similar है ट्रायंगल एस जी एफ के, मीन्स डी सी ए सिमिलर है ट्रायंगल एच जी एफ के। अभी आपको याद है थोड़ी देर पहले हमने ये वाला ट्रायंगल लिया था और इन दोनों को सिमिलर प्रूव किया था, ठीक है। तो हम एक बार फिर से कर देते हैं। यहाँ पर हमें पता है कि एंगल ए इक्वल है एंगल एफ के, angle A equal to angle F, क्यों है, यहाँ पर हम लिख सकते हैं गिवन, हमें ये गिवन है, ये देखिए हमने यहाँ पे प्रूव किया था। उसके बाद हम लिख सकते हैं यहाँ पर कि सिंग ये जो हमारा एंगल 1 है एंगल 2 के इक्वल है, लिखेंगे angle 1 equal to angle 2, लिख देंगे प्रूव्ड अबव, हमने अभी थोड़ी देर पहले इसको प्रूव किया था। तो यहाँ पर हो गया triangle D C A similar to triangle H G F by angle angle similarity criterion. तो ये हो गया हमारे इसके तीनों पार्ट कंप्लीट। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.